नमस्कार, स्वागत आप सभी दर्शकों का कर्मा आयरुविदा के यूट्यूब चैनल पर और मैं हूँ आपके साथ रमन शर्मा एक बार फिर से लाया हूँ आप सभी के लिए किड्नी से जोड़ी जरूरी इंफोर्मेशन जो आप कर्मा आयरुविदा के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं इस चैनल पर आपको किड्नी से रिलेटिड हर प्रकार की जानकरी आसानी से मिल सकती है आज हम बात करेंगे किड्नी का हेल्दी रहना क्यों इंपोर्टेंट होता है जैसा आप सभी जानते हैं कि किड्नी हमारी बॉड़ी का एक इंपोर्टेंट पार्ट है क्योंकि ये हमारी बॉडी में खून की सफाई करने के साथ पानी को बैलेंस बनाये रखने में मदद करती है हमारे खून में जितने भी खराब पदार्थ बनते हैं क्या मौजूद होते हैं किड्नी फिल्टर करके उनको यूरिन के थूँ बाहर निकाल देती है अगर किड्नी सही से काम नहीं कर पाती है तो आपके शरीर में कई तरह की दिक्कते आने लग जाती है जिससे धीरे-धीरे किड्नी खराब होने लग जाती है किड्नी हमारे शरीर में पीछ वाले भाग में रीड की हड़ी के दोनों तरफ मौजूद होती है किडनी देखने में राजमा जैसी होती है और हमारी मुठी के बराबर की साइज भी होती है किडनी 100 cm लंबी, 6 cm चोड़ी और 4 cm तक मोटी होती है और वजन में लगबग 500-170 ग्राम तक भी होती है अब बात करते हैं केडनी की हेल्थ के बारे में कि हमारी किड्नी का स्वास्त रेना हमारे लिए क्यों जरूरी है फर्स है किड्नी का सबसे पहला काम हमारे खून को साफ करने का होता है वो 99 प्रतीशत खून साफ करके हमारे शरीर में वापिस भेज देती है बचा हुआ 1% कून को यूरेन बनाने के लिए छोड़ देती है जिससे शरीर में मौजूद सभी harmful substances बाहर निकल जाएं सेकंड है किड्नी हमारे शरीर में पानी और liquid substances के amount को balance रखने में help करती है थर्ड है किड्नी हमारी body में bones को strong बनाने में भी help करती है अब बात करते हैं किड्नी खराब होने के कुछ reasons के बारे में अगर उन पर ध्यान दिया जाए तो आप अपनी किड्नी को हमेशा के लिए healthy रख सकते हैं जैसे फर्स है अगर आप diabetes की समस्या से जूज रहे हैं तो आप अपनी दवाईयों का सेवन समय पर करें और अपने खान-पान का विशेश दियान रखें किड्नी प्रॉब्लम का सबसे बड़ा कारण diabetes होता है आपके खून में जब शुगर की मात्रा बढ़ने लग जाती है तो आपके किड्नी के काम पर दबाव पढ़ने लग जाता है जिससे ब्लेड को फिल्टर करने में उसे ज्यादा टाइम लगने लगता है जिस कारण से बाकी के फंक्शन पर भी बुरा असर पड़ता है अगर किसी को ब्लेड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आप अपना बीपी कंट्रोल में रखें क्योंकि अगर आपका ब्लेड प्रेशर कंट्रोल में नहीं रहता है तो आपको हाई ब्लेड प्रेशर की समस्या हो सकती है जो किड्नी खराब होने का दूसरा सबसे बड़ा कारण होता है आप समय पर दवाई लें और अपनी डाइट में नमक की मात्रा को कम रखें कोशिश करें कि आप बाहर का खाना कम खाएं डबबा बन खाना या पैक्ड फूड का सेवन भी कम कर दें घर का बना ताजा खाना खाएं और साधाना नमक की जगह आप सिनठा नमक का ही सेवन करें जिससे बलड में सोडियूम का एमाउंट कम रहेगा और आपका ब्लड प्रेषर भी कंट्रोल में रहेगा ऐसा करने से किड्णी की समस्या से भी बचाव होता है स्मोकिंग से कैंसर जैसी कई बड़ी विमारी होने का रिस्क रहता है साथ ही स्मोकिंग से हमारे लंग्स भी डैमेज होते हैं जिस कारण से किड्नी फेल हो जाती है पूर्थ है एलकोहल शराब में कई harmful substances मौजूद होते हैं जिनको किड्नी सही से filter नहीं कर पाती अगर किड्नी पर किसी भी वज़ा से कोई dvav ज्यादा पड़ता है तो आपके kidney फेल भी हो सकती है फिफ है पेंकिलर का ज्यादा इस्तेमाल ज्यादा पेंकिलर या एंटिबाटिक दवाईयों का सेवन करने से आपको kidney failure के समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है और किड्नी दोनों पर ही उसका बुरा असर पढ़ सकता है। अगर आप अपनी सेहत और किड्नी की समस्था से बचना चाहते हैं तो पानी का सेवन अच्छी मात्रा में करें। हमारी बॉडी में 70% पानी का बैलेंस बनाए रखने के लिए दिन में कम से कम 1.5 से 2 लीटर या 8 से 10 ग्लास पानी पीना शुरू कर दें। कम पानी से शरीर में मौझूद टॉक्सिंस बढ़ जाते हैं जिससे किड्नी पर बुरा असर पड़ता है। साथ ही ज्यादा पानी पीने से किड्नी टॉक्सिंस को यूरिन के थुरू बाहर निकाल देती है। और किड्नी हेल्दी रहती है। लास्ट है यूरिन को रोकने की आदत की वज़ा से किड्नी प्रॉब्लम हो सकती है। अक्सर हमारे busy lifestyle में कई बार देखा गया है कि काम के दबाव या किसी भी और वज़े से हम काफी देर तक urine को रोक लेते हैं, इस वज़े से urine bladder भर जाता है, और kidney की ओर वापिस चला जाता है, बार बार ऐसा होनी की वज़े से urine infection हो सकता है, या फिर आपको kidney की कोई भी समस्टा क सामना भी करना पर सकता है, जिससे kidney खराब होने का भी रिस्क रहता है, आपकी kidney को स्वस्थ बनाने के लिए अपनी diet में नमक और मीठे के 7 से बचे, आप अपनी diet में सेब, क्रेंबेरी, लिया, टिंडा, तोरई, आनानास, पपीता, गाजर, मूली का 7 कर सकते हैं, तो यह थ से related kidney की किसी भी problem को face कर रहे हैं, तो आप कर्मा अयरुवेदा kidney के इंदर से इलाज करवा सकते हैं, क्योंकि यहां आयरुवेदी खर्ब से बनाए गई दवाईों से इलाज होता है, कर्मा अयरुवेदा kidney के इंदर में संपर्क करने के लिए आप हमारे number, email और केंदर का पता description box में देख सकते हैं, और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like करें, और अगर यह जनकारी आपको useful लगी हो तो अपने दोस्तों और रिशेदारों के साथ इस वीडियो को share करना ना भूलें 011-4264-4274, हमारी email ID है doctor at karmaayurveda.com, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं, कि झान भी के लाटज़सने के लाटब सकते हैं, इसलब कर दोस्तों और वह जे लाटउने के लिए क lovely 09 कि लंदयक हैं,